शहर के व्यस्ततम चौक में से एक इतवारी चौक है, जहां प्रतिदिन यातायात का आवागमन रोजाना होता है। गणेश जी सजावट का सामान खरीदने के लिए बड़ी संख्या में लोग देखे जा सकते हैं, तो वहीं वाहनों की यातायात से इतवारी और सेंट्रल एवेन्यू रोड पर ट्रैफिक संभालना यातायात पुलिस के लिए किसी टास्क से कम नहीं है। ऐसे में शहर यातायात के पुलिस निरीक्षक शैलेश संखे अपने ट्रैफिक पुलिस को यातायात कैसे हैंडल करें इसका मार्गदर्शन करते हुए नजर आए। आए दिन यातायात पुलिस अपना काम बेहतरीन तरीके से कर रही है।
nagpur की आबादी सरकारी आंकड़ों के मुताबिक 35 लाख है, जबकि यह आंकड़ा और भी ज्यादा हो सकता है। जितने लोग उतने ही दो पहिया और चार पहिया वाहन सड़कों पर दौड़ते देखे जा सकते हैं। आज शहर में पार्किंग की सबसे बड़ी समस्या है, जिससे लोग जब चाहे जिधर चाहे अपने वाहन खड़े करके मार्केट करते रहते हैं। इससे ट्रैफिक भी बहुत ज्यादा बढ़ता है। शहर का सेंट्रल एवेन्यू रोड हो या फिर इतवारी चौक, हर जगह बड़ी तादाद में यातायात देखी जा सकती है। शहर के यातायात पुलिस को nagpur का ट्रैफिक संभालना किसी बड़े टास्क जैसे है। शहर यातायात पुलिस दिन रात अपनी अच्छी सेवाएं दे रहे हैं। यातायात विभाग के पुलिस निरीक्षक शैलेश संखे अपनी ट्रैफिक पुलिस को अच्छा मार्गदर्शन करते नजर आ रहे हैं कि कैसे और किस तरह से यातायात पर सुचारू ढंग से नियंत्रण पा सके।
इस समय में INBCN की टीम nagpur के सेंट्रल एवेन्यू रोड स्थित है, जहां पे लोग अपने घरों में गणेश जी ले जा रहे हैं और पूरा मार्केट में काफ़ी ज़्यादा भीड़ नज़र आ रही है। ऐसे में जो वाहतुक जो विभाग है, यातायात जो विभाग है, उनको किन दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, यही जानना चाहेंगे। इस समय में हमारे साथ में, अ, पुलिस निरीक्षक शैलेश जी संखे साहब है, जो कि यातायात विभाग के प्रमुख अधिकारी है, उनसे जानना चाहेंगे। अ, संखे साहब, ये बताएं कि जिस तरह से ये जो कामकाज चल रहा है, गणेश, अ, जी का आगमन होने जा रहा है और मार्केट में जिस कदर भीड़ जो नजर आ रही है, क्या आपको नहीं लगता कि कहीं corona कहीं खत्म तो नहीं हो गया?
नहीं, ह-, हर साल यहाँ से चितारोली और गांधी पुतला से बहुत सारे गस-, गणेश भक्त, अ, मूर्तियाँ लेके जाते हैं। कल गणेश स्थापना का दिन है और इस हिसाब से हमने ट्रैफिक ब्रांच से बंदोबस्त यहाँ पे लगाया है और उसकी रिहर्सल यहाँ पे चालू है। अ, बहुत सारे दिनों से लोग corona के बारे में डिसिप्लिन से बिहेव कर रहे हैं, लेकिन लो-, लोगों को हमारा कहना है कि डिसिप्लिन से रहना है, मास्क पहनना है, ज़रूरत नहीं है तो, अ, पब्लिक प्लेस पे नहीं आना है। corona बढ़ रहा है nagpur सिटी में, तो लोगों ने सावधानी बरतना ज़रूरी है।
nagpur में यदि देखा जाए तो सवा छः सौ के आसपास कुल मिलाकर nagpur जिले की यदि corona वायरस से मौतों का आंकड़ा बताया जाए तो सवा छः सौ है। ऐसे में भी लोगों की भीड़भाड़ इस कदर नजर आ रही है, मानो जैसे corona यह nagpur से पूरी तरह से निकल चुका हो, मगर ऐसा नहीं है। corona का संक्रमण दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। यातायात की बात करें तो बहुत ज़्यादा यातायात इस समय में सेंट्रल एवेन्यू रोड पे दिखाई दे रहा है, जिसके चलते वह यातायात के पुलिस निरीक्षक शैलेश संके इन्होंने बताया है कि किस तरह से वे अपने साथियों के साथ पूरी तरह से इस परिस्थिति को कंट्रोल किए हुए हैं और यातायात विभाग के लिए यह एक, अ, बहुत बड़ा काम है, एक चुनौती है कि आखिरकार यातायात को किस प्रकार से हैंडल किया जाए और उस दिशा में वो यातायात के पुलिस निरीक्षक शैलेश संके अपने साथियों के साथ अच्छा कामकाज करते हुए नजर आ रहे हैं। nagpur के सेंट्रल एवेन्यू रोड से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS, nagpur.